हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं उल्का और स्वागत करती हूँ आप सभी का सर्वांग सुन्दर में।
फ्रेंड्स, आज हम देखने जा रहे हैं Potato Scotch eggs. उबले हुए अंडे और आलू से बनी ये डिश दिखने में जितनी अट्रैक्टिव लगती है, खाने में उतनी ही टेस्टी होती है और बनाने में उतनी ही सिंपल। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी रेसिपी। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने लिए है आधा किलो उबले हुए आलू। इस आलू को अब हमें कद्दूकस कर लेना है ताकि इसमें कोई भी लम्स या गांठें ना रहे और इसका एक जैसा टेक्सचर हमें मिल सके। ये देखिए फ्रेंड्स, अभी आलू कद्दूकस करके रेडी है। अब इसमें हमें डालनी है एक चम्मच हरी मिर्च, अदरक और लहसुन की पेस्ट। अब डालते हैं एक छोटा चम्मच नमक, एक छोटा चम्मच पाउडर शुगर, पीसी हुई चीनी। अभी इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हम पहले अच्छे से हाथ से मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें हम डाल रहे हैं दो चम्मच कॉर्नफ्लोर और इसे अब अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अभी इस मिक्सचर को हमें चार छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड करना है, इक्वल चार पार्ट्स में डिवाइड करना है। अभी ये मैंने चार हिस्से कर लिए हैं। अब हमें इसमें से एक हिस्सा लेना है। हमें हाथ पर पानी या तेल लगा लेना है। अभी एक हिस्सा हमने जो लिया है इसे हम हाथ से ऐसे थोड़ा सा फ्लैट कर लेंगे। पानी या तेल लगाने से ये हाथ को चिपकेगा भी नहीं। अभी इसे अच्छी तरह से फ्लैट करने के बाद अब हमें उबला हुआ अंडा लेंगे और इस अंडे को इसके बीचों बीच रखेंगे और अभी सारे साइड से अभी हम इसे अच्छी तरह से कोट कर लेंगे। अच्छी तरह से इसको कोटिंग करना है ताकि सारी जगह से ये लेयर एक जैसी आ जाए और हमें फिर से अंडे का ही शेप मिल जाए। अभी इस कोट किए गए हुए अंडे को हम डालते हैं ब्रेड क्रम्स में। ब्रेड क्रम्स में इसे अच्छी तरह से घोलना है ताकि सारी जगह से ब्रेड क्रम्स का कोटिंग हो जाए। ब्रेड क्रम्स से कोट करने के बाद ये और भी क्रिस्पी बन जाते हैं। अब इसे हम फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ लोहे की कढ़ाई का इस्तेमाल किया है। इससे हमें नेचुरली आयरन भी मिल जाता है। थोड़ी देर के लिए इसे फ्राई होने दें, तुरंत ही इसको ना हिलाएं। थोड़ी देर बाद फ्राई होने के बाद हम इसे उल्टा कर लेंगे। देखिए कितना सुंदर गोल्डन कलर आया है इसको। अभी दूसरी साइड से भी हमें इसे अच्छी तरह से गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेना है। अभी इस तरह से हम सारे अंडे पोटैटो से कोट करके उसके बाद ब्रेड क्रम्स में डुबो के फ्राई कर लेते हैं। देखिए अब हमारे सारे अंडे तैयार हैं। इसे हमने फ्राई भी कर लिया है। फ्राई होने के बाद हमें इन्हें दस मिनट के लिए ठंडा कर लेना है और ठंडा करने के बाद ही हमें इसे काटना है। काट कर ही हम इसे सर्व करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको इन्हें गरम-गरम कट नहीं करना है क्योंकि गरम-गरम ही अच्छी तरह से कट नहीं होते हैं। इन्हें ठंडा करके ही हमें काटना है। इस तरह से अब हम इसको दो हिस्सों में काट लेंगे। यहाँ पर एक और चीज़ का आपको ख्याल रखना है कि जब भी आप इसे काटेंगे, इसे काटने के लिए आपको किसी शार्प नाइफ का ही इस्तेमाल करना है क्योंकि शार्प तेज़ छुरी से ही ये अच्छी तरह से कट होते हैं। अब आती है सर्विंग की बारी। इसे सर्व करने के लिए हम अच्छी तरह से इसे प्लेट में रखेंगे। इसके बीच में रखते हैं टोमेटो सॉस। अभी हर एक कट किए गए हुए अंडे के स्लाइस पर हम बीच में डालते हैं टोमेटो सॉस। देखिए कितना सुंदर कलर कॉम्बिनेशन यहाँ पर लग रहा है। बाहर ब्राउन कलर का कोटिंग, इसके बाद बीच में वाइट कलर का अंडे का आउटर पार्ट, इसके बाद येलो कलर का इनर पार्ट और बीच में सुंदर रेड कलर का टोमेटो सॉस। आप चाहे तो इस पर थोड़ा सा चाट मसाला और ब्लैक पेपर डालकर भी इसे सर्व कर सकते हैं। ये टेस्टी और यम्मी प्रोटीन से भरपूर स्नैक छोटे बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी पसंद आते हैं। तो फ्रेंड्स, ये टेस्टी रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करके देखें। अपने फीडबैक मुझे कमेंट बॉक्स में भेजें और ऐसी और भी टेस्टी डिलीशियस रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और हाँ, इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं ऐसी एक नई रेसिपी के साथ मेरे नए वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।